आज मैं खट्टी मिठी इमली की चट्णी की रेसेपी आप रुक्षर शेयर कर रहे हूं मैंने 200 ग्राम इमली लिया है और मैं दू टेविल स्पून सौफ, हल्दी, विच्च का पॉर्टर, काला नमक, नमक, आधी कटोरी गुड़, और आधी कटोरी मैंने चीनी लिया है मैं इतनी चीजों से अच्छी खट्टी मीठी चट्णी बनाएंगे, आप मैजर्मेंट चाहे तो आप कटोरी किसाब से कर सकते हैं, अगर आप एक कटोरी ले रहें हैं, इमली, तो उसे कटोरी से आधी मिन जा सकते हैं, गुड़ से डिल, बन सकते हैं कि मैंने पाण किया है यह थोड़े सा पानी एक कर रही हूँ है है मैं रोहीनी में अपनी दिया है मैं अपनी जाओ रे मैंने इमली का पल्प इसमें डाल दिया है, इसे हाई फ्लेम पे इसे अच्छा से बॉयल करेंगे, बहुत सिंबल सा चटनी है, आप इसे किसी के साथ भी सर्फ कर सकते हैं, रोटी के साथ खा सकते हैं, या फिर आप चाट में डाल सकते हैं, आप जाहे दही बढ़े के उसमें अब चटनी को किसी के साथ भी खा सकते हैं, बहुत स्वाधिस चटनी यह बन के नियाता है, अब मैं दो चम्मच ली हूँ सौफ और एक टेबल स्पून मैंने लिया है, जीरा, अब चाहे तो अगर आपको तीखा चाहिए तो आप इसमें कुलमिच भी आट कर सकते हैं, बस इस अच्छा सा भून लोगी, मैंसे इमली भी हो इधर उबल रहा है, फ्लेम को मैं लो और मीडियम करके से बॉल कर रहे हैं, पहले हाई किया था जब बॉल हो गया, तो मैं इसे लो मीडियम करके बॉल कर यह अब मैंने आधिक टोरी चीनी और आधिक टोरी गुड का पॉड अब मैं छोटे से खलवट्टे में सौफ और जीरा का पॉडर बनाऊंगी, मैंने थोगा से दरदरा रखा, आप चाहिए तो इसे बारीक पॉडर भी बना सकते हैं, अराम से यह तीन-चार मैंने आप इस चटनी को बना के रख सकते हैं, खराब नहीं होगा बिल्कुल, मैंने हलका सा दर-दरा इसे कुटा है, अब देखिए चटनी कितना गाड़ा होगे, इन मिली, गुर और शक्कर डालने के बाद, अब मैंने इसमें थोड़ा सा नमक, लाल मिर्च पॉडर और हल्दी, थोड़ा सा काला नमक एड़ किया है, और अब मैं सौफ और जीरे का जाटनी बन किया है, और बहुत ही टिस्टी, आप इसे किसी कज़र सर्फ कर सकते हैं, आपको चाहिए, अब तीखा चाहिए, तो आप इसमें शक्कर और गुरना डालके खाले नमक डालके भी बना सकते हैं, अब अच्छा सा बॉइल कर दूँगे, अगर इसमें आप मीठा जाटनी चाहिए, तो आप इसमें थोड़ा सा मिठी का पॉडर एट करेंगे, फ्लिवर के लिए, बस ये बन गया है, मैं गैस को बंद कर दी हूँ, जैसे ही ठंडा होगा, तो मैं इसे एक जार मी निकाल दूँगे, बस इसके मैं रखके से, किसी भी के साथ भी आप इन्ज दिखिए, बन चुका है, अब मैं इसे रख दूँगी, और इसे सर्फ करूँगे, जैसे जिसके साथ खाना होगा तो, उन्डी के चटनी बन के रेडी है,